नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत। मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। इसी के साथ नए वाले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ज्वाइन बटन के जरिए चैनल के सदस्य ज़रूर बने, नए वाले चैनल पर आए नए व्लॉग्स को ज़रूर देखें। हम्पी सीरीज़ का आखिरी व्लॉग कल आने वाला है। इससे पहले आए तीन व्लॉग को आपने अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, लिंक ऊपर आ रही होगी। तो भारत में उड़ीसा राज्य का मूल नाम ओडरा देसा है, जो बौद्ध संस्कृति से लिया गया है। प्रत्येक जिले में झांकने से सचमुच हजारों प्राचीन बौद्ध स्थलों का पता चलता है। हालांकि आज उनके नाम बदल गए हैं, लेकिन कुछ मूल सांस्कृतिक अवशेष नष्ट नहीं हुए हैं। आंध्र प्रदेश के तट से लेकर पश्चिम बंगाल के तट तक प्राचीन बौद्ध स्थलों से भरा पड़ा है। बंगाल की खाड़ी से सटे उड़ीसा राज्य की सीमा आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल से लगती है। एक समय इस उत्कल प्रांत में सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद सभी परिवर्तन किए। धम्म के प्रचार के लिए उन्नीस टुकड़ियां स्थापित किए थे, इसलिए उनके समय में यह बौद्ध संस्कृति का विकास हुआ था। थेरवाद, महासंघिका और सर्वस्तिवादा की शाखाएं वहाँ लोकप्रिय हुई, इसलिए इस राज्य के केंद्र में बौद्ध नामक एक जिला है और अन्य नामों पर गौर करें तो ऐसा लगता है कि यह बौद्ध संस्कृति की खान है। गजपति, गंजम, पुरी, भद्रक, देवगढ़, बरगढ़, अंगुल, जाजपुर, बलांगीर, बालेश्वर जैसी कई जिलों में बौद्ध धम्म फला फूला। बाद में कई बौद्ध शिक्षक और बौद्ध भिक्षु उत्कल आए और बौद्ध धम्म का प्रचार और प्रसार किया। जाजपुर जिले में पुष्पगिरी महाविहार, सम्राट अशोक स्तूप, भुवनेश्वर से 90 किलोमीटर कुछ दूर पर सम्राट अशोक स्तूप की लांगुंडी पहाड़ी, गजपति जिले में पद्म संभव मठ, जौगाड़ा और धौली में सम्राट अशोक शिलालेख, कोणार्क के पास कुरुमा बौद्ध मठ के अवशेष, धौली के शांति स्तूप, ललितगिरी, उदयगिरी, रत्नागिरी में स्तूप और विहार के कई स्थान हैं। संस्कृति और उन सभी के नामों का उल्लेख यहाँ नहीं किया जा सकता है। यदि विद्वान वहाँ के मंदिरों का अध्ययन करें तो उन्हें पता चलेगा कि वास्तविक संस्कृति क्या है। यहाँ तथागत बुद्ध के हस्तिदंत थे, जो अब श्रीलंका के कैंडी में है। जगन्नाथ मंदिर मूल रूप से एक दंत मठ था। चौथी शताब्दी में आचार्य दिगना का भिक्खु पूरी विहार के प्रमुख थे। अब यह पता चला है कि बुद्ध का दूसरा नाम भुवनेश्वर था। चीनी भिक्षु हेनसांग ने ओद्र देश के बारे में लिखा है कि वहाँ सैकड़ों संघाराम यानी मठ और दसियों हजार भिक्षु रहते हैं। बंगाल की खाड़ी की बड़ी तटरेखा उड़ीसा में होने के कारण धम्म यहाँ से जावा, सुमात्रा, सिलोन, म्यांमार और थाई तक फैल गया। उड़ीसा का यह प्रांत तेरहवीं शताब्दी तक बौद्ध संस्कृति में डूबा रहा। बाद में जब सत्य धर्म नष्ट हो गया तो कई संघाराम मंदिरों में परिवर्तित हो गए। कटक जिले के मनियाबंद में एक देशी बौद्ध समुदाय भी है, जो बुनाई में लगे हुए हैं। आज भी कई सबूत निकल रहे हैं और निकल सकेंगे। सबूत बताते हैं कि उड़ीसा भी कभी बौद्धों की सुवर्ण धरती था। मित्रों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नए वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्वाइन बटन के जरिए चैनल के सदस्य जरूर बने। नए वाले चैनल पर आए नए व्लॉग को जरूर देखें। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत।